Hi guys, तो आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं गाइस व्हाट्सअप के सुपर ट्रिक का कि गाइस किसी का भी स्टेटस ऐसे करें डाउनलोड, मतलब कि गाइस आप किसी का भी स्टेटस वीडियो कैसे कर सकते हैं डाउनलोड। तो गाइस आज के इस वीडियो में इसी ट्रिक के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूं। तो गाइस whatsapp status video को कैसे कर सकते हैं डाउनलोड, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। ऐसी वीडियो आप लोगों को हर सैटरडे संडे के दिन आपको मिलती रहेंगी। और गाइस वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो गाइस वीडियो को कीजिएगा लाइक, और गाइस चैनल पर गाइस नए हो तो गाइस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि गाइस टेक से रिलेटेड ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को और भी मिलता रहेगा जैसे ही हम वीडियो को अपलोड करते हैं। गाइस व्हाट्सअप का इस्तेमाल भारत में समेत पूरे वर्ल्ड में होता है और गाइस ऐसे यूज़र के देखते हुए व्हाट्सअप भी कई तरह के नए फीचर्स लेकर आता है, जिसके ज़्यादा से ज़्यादा लोग व्हाट्सअप ऐप का यूज़ आसानी से कर पाएँ। जो गाइस व्हाट्सअप लेकर आया एक शानदार स्टेटस फीचर जो कम समय में काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हो चुका है। और गाइस अक्सर हम सभी ने इस फीचर्स का इस्तेमाल भी किया होगा। अगर गाइस आपने नहीं किया है तो गाइस ये वीडियो को ज़रूर देखिएगा कि इस फीचर्स की मदद से आप लोग फोटो वीडियो स्टेटस लगाकर आपके विचारों को शेयर किया जा सकते हैं। कई बार गाइस अक्सर ऐसा हो जाता है कि गाइस हमें किसी दूसरे व्यक्ति का स्टेटस वीडियो हमें पसंद आ जाता है। अगर गाइस स्टेटस का पिक लगा होता है तो गाइस फटाफट से हम स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, लेकिन गाइस समस्या तब बनती है कि किसी व्यक्ति का वीडियो स्टेटस पसंद आ जाता है, क्योंकि गाइस whatsapp वीडियो स्टेटस को डायरेक्ट डाउनलोड करने के लिए कोई भी फीचर्स नहीं दिया गया है। इसीलिए गाइस आज हम खास फीचर्स की ट्रिक बताने वाले हैं कि गाइस आप किसी दूसरे यूज़र वीडियो को स्टेटस कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस चलिएगा सो गाइस फटाफट से हम इस वीडियो में व्हाट्सअप की ये सिंपल ट्रिक आप लोगों को बता देते हैं कि Android Phone में और I Phone में whatsapp status video download करने के लिए आपको थर्ड पार्टी ऐप की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और गाइस अपने स्मार्टफोन में उपलब्ध टूल एप्लीकेशन का उपयोग करने के लिए वीडियो स्टेटस को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सो गाइस सबसे पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा कि Android Phone में ऐसे करें whatsapp status video को डाउनलोड। तो गाइस सबसे पहले आपको गाइस क्या करना है, व्हाट्सएप पर जाकर स्टेटस वीडियो को देखें जो आपको डाउनलोड करना चाहते हैं। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है कि फ़ोन में मौजूद फाइल मैनेजर ऐप को ओपन करना है। और गाइस एक बात याद रखना है कि अलग-अलग ब्रांड के मोबाइल फ़ोन में इसका नाम अलग देखने को मिलता है। उदाहरण के तौर पर समझाऊं तो गाइस सैमसंग के फ़ोन में आपको फाइल मैनेजर का नाम आपको माय फाइल होता है, ये बात गाइस आपको जरूर याद रखना है। इसके बाद गाइस आपको ऐप सेटिंग पेज पर जाकर आपको शो हिडन सिस्टम फाइल पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद गाइस आपको स्टेटस फोल्डर के अंदर आपके द्वारा देखी गई स्टेटस वीडियो दिखाई देंगी और इसी वीडियो में लॉक प्रेस करने की वीडियो कॉपी करने का ऑप्शन आ जाएगा। गाइस वहां से आप कॉपी कर सकते हैं। उसके बाद कॉपी कर वीडियो को गैलरी में मौजूद किसी भी फोल्डर में पेस्ट कर सकते हैं। ऐसा करने पर यह आपकी डिवाइस पर whatsapp status video को सेव कर सकता है। और गाइस स्टेटस गायब होने पर ये बना रहेगा। ये गाइस आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि वीडियो DCIM folder में हो तो आप इस फोल्डर में गैलरी फोटो ऐप से भी एक्सेस कर सकते हैं। तो गाइस इस प्रकार से आप एंड्रॉयड के स्मार्टफोन में whatsapp status video आप डाउनलोड कर सकते हैं। बात करते हैं गाइस कि I Phone में कैसे करें हम व्हाट्सअप के स्टेटस वीडियो को डाउनलोड। तो गाइस सिंपल सी बात है कि गाइस एप्पल के फ़ोन में whatsapp status video download करने में, एंड्रॉयड के स्मार्टफोन में whatsapp status video को डाउनलोड करने में काफ़ी अलग स्टेप होंगे। तो गाइस आपको एप्पल के फ़ोन में क्या करना है कि आपको फाइल मैनेजर ऐप के अंदर छिपी हुई सिस्टम फाइलों को इनेबल करने के लिए ज़रूरत नहीं है, जो I Phone में ये काफ़ी आसान है। तो गाइस वीडियो में देखिएगा। तो सब-, सबसे पहली बात है कि whatsapp status video को डाउनलोड करने के लिए I Phone में कंट्रोल सेंटर पर जाना होगा। गाइस आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। गाइस ये ऑप्शन दिखाई नहीं देता है तो गाइस आपको क्या करना है कि I Phone में setting menu, select control center, इसके बाद गाइस आपको प्लस आइकन पर टैप करें जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑप्शन के बराबर में होगा। इसके बाद गाइस स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ आपको अपने व्हाट्सअप ओपन करना होगा और वहां से आपको स्टेटस वीडियो को प्ले करें जिसे गाइस आप डाउनलोड करना चाहते हैं। इसके बाद गाइस आपको पूरा वीडियो रिकॉर्ड होने के बाद आपको ऊपर से नीचे की ओर स्वाइप करें और नोटिफिकेशन पैनल से रिकॉर्डिंग के बटन को बंद कर देना है। और गाइस उसके बाद गाइस आपको ऑप्शन के तौर पर आपको पावर बटन को दबा सकते हैं, जो वीडियो अपने आप ही आपके फ़ोन के फ़ोटो ऐप में सेव हो जाएगी। आप इस प्रकार से आप अपने I Phone में आप स्टेटस वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं। गाइस ये थी सिंपल सी tricks guys WhatsApp status video को डाउनलोड करने की। तो गाइस वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो गाइस वीडियो को कीजिएगा लाइक, और गाइस चैनल पे गाइस नए हो तो गाइस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि गाइस ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को हर सैटरडे संडे के दिन आपको मिलता रहेगा। तो गाइस आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, और गाइस मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक के लिए गाइस इजाज़त दीजिए, वंदे मातरम।